Hello friends, welcome to my YouTube channel sharing Gyan. आज मैं बात करूंगा नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी की, जिसको अभी सेंट्रल कैबिनेट से मंजूरी मिल गई है और साथ ही इसके जानेंगे कि CET क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी की। तो यूनियन बजट में 2020 जो आया था उस पर ये बात कही गई थी कि एक एजेंसी ऐसी होनी चाहिए जो कि स्वतंत्र प्रोफेशनल तरीके से काम करे और जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स हैं उनके लिए एक कॉमन एग्ज़ाम ले। ओके, तो फाइनली यूनियन कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, मतलब नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी को फाइनल मंजूरी मिल गई है। अब ये आगे देखने वाली बात होगी कि किस एजेंसी को ये काम दिया जाएगा, क्योंकि एग्ज़ाम जो है बहुत बड़े लेवल पे होता है। इसमें हर साल ढाई से तीन करोड़ बच्चे बैठते हैं। अगर पूरे सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स की बात करूं तो जैसे कि अभी तक जो चलता आ रहा है कि बैंक के एग्ज़ाम IBPS कराता है, इसके बाद एक रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है और साथ ही साथ SSC है। तो ये अभी तीन मेन एजेंसियां हैं। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट की टोटल 20 एजेंसियां हैं जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराती हैं। इन सबको कॉमन एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म में लाने के लिए ये नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी का प्रावधान लाया गया है। अब बात कर लेते हैं कि नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी एक एग्ज़ाम कराएगी जिसका नाम रखा गया है common eligibility test. तो चलिए जान लेते हैं कि क्या है common eligibility test. तो जैसा कि आपको पता है कि अभी तक जो एग्ज़ाम होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, उसमें एक एग्ज़ाम होता है प्री और एक होता है मेंस। तो अब common eligibility test के थ्रू क्या होगा कि जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स के लिए प्री एग्ज़ाम होते हैं वो प्री एग्ज़ाम लेने का काम नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी करेगी। ओके, तो ये खाली प्री एग्ज़ाम लेगी और इसका जो स्कोर कार्ड तैयार होगा वो तीन साल तक के लिए वैलिड रहेगा। इन तीस साल में आप अगर प्री का स्कोर सुधारना चाहते हैं तो आप दोबारा एग्ज़ाम दे सकते हैं NRA के थ्रू। अगर आपका स्कोर अच्छा है तो आप अदर एग्ज़ामों के लिए मेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो इसमें आपको जो है प्री के लिए एक एग्ज़ाम देना पड़ेगा और मेंस के लिए आपको हर डिफरेंट जितने भी आप फील्ड में, जैसे रेलवे के अलग एग्ज़ाम है, बैंक का अलग एग्ज़ाम है, तो उसके लिए आप अलग-अलग अप्लाई कर सकते हैं। ओके, इस common eligibility test के अंडर में ग्रुप बी की जो नॉन गजेटेड पोस्ट होती हैं और ग्रुप सी की जो पोस्ट होती हैं वो इसके अंडर कवर की जाएंगी। ओके, अब हम बात कर लेते हैं कि इस common eligibility test के क्या फ़ायदे हैं और इसमें क्या-क्या इम्प्लीमेंटेशन आगे किया जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के थ्रू टायर वन का एग्ज़ाम लिया जाएगा। इसके बाद मैं बात करूं तो ये एजेंसी बारह लैंग्वेज में एग्ज़ाम लेगी और इसको क्षेत्रीय भाषाओं तक भी और बढ़ाया जा सकेगा, ताकि जो गांवों के बच्चे हैं जो अलग-अलग भाषाओं से आते हैं उनके लिए भी ये एग्ज़ाम ईज़िली अवेलेबल होगा। अब मैं बात करूं अगर तो इसमें कैंडिडेट्स को बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, जहां उनका मूल निवास है, जहां वो रहते हैं, वहां भी ईज़िली से उनको सेंटर प्रोवाइड किया जाएगा।
और ये common eligibility test अभी सेंट्रल गवर्नमेंट स्टार्ट कर रही है पायलट प्रोजेक्ट तौर पे, इसको आगे चल के राज्य सरकारें भी यूज़ कर सकती हैं तथा प्राइवेट कंपनियों में भी इसका स्कोर कार्ड वैलिड करने की योजना बनाई जा सकती है। इससे जो बार बार एग्ज़ाम होते हैं उनसे छुटकारा मिलेगा तथा आप जो बार बार प्री एग्ज़ाम दे के फ़ीस भरते हैं उससे आपको छुटकारा मिलेगा। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? आशा करता हूँ अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों और अपने ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल Sharing Gyan को सब्सक्राइब करें। इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो फिर चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।